दिलील विच तो दा स्वागत है ते मैं है स्पी सिंग देश नू अजादी मिलन तो बाद शायद ए पहली वरी है के केंदर विच कोई ऐसी हकूमत साडे उते तारी है जिस दा देश बारे पविखदा सुपना राश्ट्री स्वैम सेवक संग आरेसेस दे सुपने नाल एन मिल्दा जुल्दा मिल्दा जुल्दा की है बलके बिल्कुल एक ही है हुनता एक कोई टकी छुपी गल नहीं के आरेसेस अते पार्ती जन्ता पार्टी राजनी तक पेड़ विच एक सांजे जुट वजों विचर दिया हन अते अडियालोजिकल फ्रेमवर्क जड़ाओना दा विचार तारक सांचा है ए सांगी तै करदा है संग दे सरसंग चालक आरेसेस दे मुखी शिरी मोहन पगवजी दी एक बड़ी महत्व पूरण इंट्रिव्यू चपी है आरेसेस दे ही रसाले विच और्गनाइजर आते पंच जन्या विच ए उना दे अंग्रेजी आते हिंदी दे विच मौट पीसेस हन, रसाले हन, जरीदे हन जो इंट्रिव्यू अंग्रेजी आते हिंदी दोना विच यफ़ी है इस इंट्रिव्य चोना ने क्या है के कन खोल के सुन लवे हर कोई हिंदोस्तान एक हिंदू राश्टर है हर चीज बदल सकती है पर एक सच नहीं बदल सकता पारत एक हिंदू राश्टर है ओ शबद हिंदोस्तान प्रयोग कर दे हैं हिंदोस्तान नहीं हिंदोस्तान सो हिंदोस्थान जिदे विच असी रेनने आपरेंटली एक हिंदू राष्टर है उना एवी क्या है कि हिंदू समाज विच देश विच वार वार गुसा दिखनू मिलदा है एक गुसा कई वरी फुट पैंदा है सडकांते असी सारे ने विच गुसा फुट देया देखिया है लिंचिंग्स दिया कटना हमा देखिया हान हर रोज किसे ना किसे गली दे विच गुसा फुट पैंदा मौन पगवजी ने क्या है इस दा मुक कारण एह है के हिंदू समाज पिछले एक हजार साल तों लगातार जंग विच है हुन जाके किते आरेसेस दी मदद दे नाल जा गया है मौन पगवजी ने जड़े पाजपादी सरकार दे पत पर दर्शकदा रोल भी अपरेंट दी निबान देहन एवी क्या है के मुसलमाना नो इस देश विच डरन दी कोई लोड़ने बस सिरफ एक ख्याल त्याग देन के ऐसी कोई तोप चीज़ा अपना सुप्रीमेसी दा नेरेटिव चाड़ देन एवना देश अबद ने एता चाड़ना ही पवेगा याद रहे के मौन पगवजी दा यादरा दियां सुर्खियां बहस दा रुक मोड रही हान या मोड ना लोच रही हान देश विच हो रहे तुरुवी करन बारे बहस जोरा हुते है अटे सियासी पंडेत पविख दे पारद दी शकल पढ़ना चारे हन सानू मोहन पगवजी दे विचारा नू केवें पढ़ना केवें समझना चाईदा है राहुल गांदी होरांदी पारद जोड़ो यातरा नल जोड़े बिरतांत नल केवें निजटना चाईदा है इस सब बारे गल करन ली आज सादनल जोड़ रहे हन प्रफेसर अपूर्वानच जी दिली युनिवरस्टी दे विच अपक हन समाज नू साहित अफसान निगारीता पढ़ांदे ही हन इस सादे देश दे ओ पॉब्लिक इंटलेक्च्छल हन लोग बुद्धी ची वी हन जड़े सान नू इस समाज नू अपनी आत्मा नू पढ़ना भी सिखंदे हन is one of the foremost voices in the on the liberal hemisphere this country is left with now so professor पूर्वानच जी मैं उदार असल तो अड़ी इंट्रड़क्शन बहुत चोटी कर के सादे समया दा कंशाइंस की पर कहाना चाहिएदा सादे समया दी आत्मा दी आवास कहा देना चाहिएदा पर तुसी ये दसो एक देश दी आत्मा नू मोहन पगवजी ने भी समझा है संग दा कहना है कि उलगातर इसते कम कर रहा सी हुनोन दा एवी कहना है कि हुन असी सबल हो गए है हुन सादे को लेनी शक्ती आ गई है देश उना दे हत्तां विच है निरेंदर मोदी जी ते मोहन पगवजी दे विचकार कोई समस्या होवे ता यह उना दा अपना काम होवेगा पर जो मोहन पगवजी खाका खिच रहे हैं जे 2004 दे विच एक गल्ना करके जाना है तो तुसी आउन वाले समय विच हिंदोस्तान दी शकल के इस तरह दी देख देओ पाजपा या संग ने अगों केड़ियां केड़ियां विदी विदान नाल इस देश नों बदलना है उसनों के में देख देओ ते देश देवे जड़ी पॉलराइजेशन है उदेवे चेंजी जाबदा सी के इलेक्शन कई वरी फ्लैटनिंग चीज होंदिया ने अलग लग लोकादिया वुटा चाहिए होंदिया ने शायद पॉलराइजेशन कुछ कुछ कटेगी दोहजार ने लेक्शन है तो पहला कुछ यह हो यह अगला सुनों मिल दिया सी दोहजार चोवी तो पहला वाला बिर्तान ते बड़ा खतरनक सुनों मिल रहा है आपने बिल्कुल ठीक कहा कि यह दरसल दोहजार चॉबीस के चुनाओ का एक तरह से प्लैटफॉर्म तयार किया जा रहा है यह कहा जा रहा है कि असल मुद्ध यह है इसको आप से भी देख सकते हैं कि मोहन भागवत के बयान के पहले अमित शाह का बयान आया जिसमें रहुल गांधी को उन्हों ने चुनाओती दी और कहा कि एक जनवरी दोहजार चॉबीस को मंदिर बनके तैयार होगा रहुल बाबा सुन लो कौन कोल के सुन लो तो अब कोई मंदिर खुलना किसी के लिए चुनाओती क्यों होना चाहिए उसको धंकी की तरह क्यों कहा जाना चाहिए लेकिन अमित शाह ने यह बात पहले कह दी तो मोहन भागवत तरहसल उस वाक्य को पूरा कर रहा है जो अमित शाह ने शुरू किया था है और मोहन भागवत एक तरह का पूरा आप जीसे रोड्मैप खारते हैं वह रोड्मैप दे रहे हैं दोजार चौबिस का कि हमें इस तरह से आगे बढ़ना है यानि अपनी constituency उनके constituency क्या है या बहुत स्पष्ट कर रहे हैं या constituency हिंदों की constituency है उसके अलावा और किसी की परवां को नहीं है और इस constituency को जितना consolidate किया जा सके जितना गोल्बंद किया जा सके उसकी कोशिस इस interview में दिखलाई पड़ती है इसके साथ ही राश्ट्री सुम्सेवक संग के लिए उन लोगों की तरफ से भी समर्थन जुटाने की कोशिस है जो हैं तो नहीं संग के लेकिन जो बिचारे संग का समर्थन करने को तयार है तो उनके लिए भी इसमें बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं जिससे आप यह कह सके खुद अपने सुप्रेमेसी की बात क्यों करनी चाहिए और अगर वे कह रहे हैं कि सुप्रेमेसी छोड़ दो तो इसमें बुरी बात क्या है यह तो कोई वे नहीं कह रहे हैं कि हिंदू सुप्रेमेसी की बात की जा सकती है लेकिन हिंदू बिचारा तो कभी भी सुप्रेमेसी udhar होता है नरम सहज सेंञी इस हिंदूं की जो हिंदूपन है उसके चलते ये फायदा मिल जाता है जैसे एक आ जाता है हिंदू की 33 क्रोड देवी देवता है, तो वो तो इतना ओपन है, वो किसी को भी स्विकार करता है उसमें कोई किताब नहीं है वो कट्र नहीं है सुभाव से कट्र नहीं है तो इसलिए हिंदु से यह मांग करना बिकार है मांग करने पड़े गी और यह बार आपर आइब रहुमम्क रिलिज्ि वह शबद ओयूज हैं जिनके एक टाब है टु गिताब टो सिखकों की भी है तो फिर सिखकों को भी सोचना पड़ेगा कि उनके बारे में RSS की राय क्या है और इसलिए उनों ता मात है ना कि अता सड़ा हिसानें हैं इसलिए वो सेवक है उसका चौकिदार है उसके हैसियत यह इस पूरे बयान में है यानि उन लोगों को भी कुछ दिया गया है जो संग का समर्थन करना चाहते हैं संग में नहीं है और जो संग के हैं उनको बतलाया गया है कि यह हमारा विचार है इसके साथ ही यह चूंकि पिछले एक डेर दो साल में हेट स्पीच की चर्चा बहुत जादा होने लगी और सरोच नहाले में बार बार यह मसला आ रहा है हेट स्पीच एक बहुत बड़ा मामला बन गया है कि चारों तरफ से गाली गलाज हिंसा भरे बयान मुसल्मानों का कतले आम करो उनकी औरतों का बलातकार करो कि भई हम जंग में हैं एक हजार साल से जंग में है तो हमारी जुबान जरा खराब हो गई है तो आपको समझना चाहिए जुबान क्यों खराब हो गई है इंडियन एक्सप्रेस ने एडिटोरियल लिखा है मोहन भगवत जी दी स्पीच दे उते और एक्सप्रेस ने मेर दिया साब गला चड़ो तुसी राम मंदिर दी गाल करो पोलाराइजेशन दी गाल करो और वीडियो तैने हूंता एक मदब साक्षात सब देर सामने हैं संपात की यह कहनदा है कि की ए और अवच्वस डेमुकरिसी दे विछ दार असल तुसी इस किसम दे हिंसानों जिस्टिफाई नहीं कर रहे हैं एक कह कि कि लोगोगों केने बिलंगे जैना तो पहला लोग बिलंगे के लिए किसे मार देख लोगो 9C गाला के जैनी वे जाके तुसी मार देओ उन्हों कहेंगे जी की माड़ी गाला 1000 साल तो हिंदू जंग वेच एक कुते गुसा आ गया विजा अर्थियां वेच गुसा फूट पया किसे गली वेच गुसा फूट पया उन महुन भगवजी कह रहे ने के बार बार गुसा फूट पड़ता है क्योंकि वो जंग में है यू थिंक इन्वेस्ट्री के नल पढ़या जाएगा कि ये जस्टिफिकेशन है ते जे ये जस्टिफिकेशन है RSS दा चीफ ए गलना कह रहे है के वल चांद कूँ वेच एडिटोरियल कमेंट्स तो बिना देश ने एक वड़ी बैस इमेजेटली क्यों नहीं देखी ए मीडिया तो क्यों गाइब है मोहन भगवत कोई असानी नाल इंटर्विव नहीं दें दे सर संग्चालक बहुत वड़ी पोस्ट है सर संग्चालक दा जुबान खोलना एक वड़ी ख़बर हुन दी है जो दो ओ इना तरदद देनाल इना जो स्थारत इंटर्विव दे रहे ने तो दे ते ते तमाम टीवी चैनलां दे उते बहस क्यों नजर विच नहीं आ रही उस टीवी चैनल इस पे क्यों बहस नहीं कर रहे हैं या shoppingर बहस नहीं कर रहे है या समझना बहुत कटी करनी नहीं है क्योंकि पछले बूस साल से या उससे वह जादा से भारत के टीवी चैनल और अख़बरों ने एक तरह से हिन्दुत वादी काम करना यह शुरू कर दिया तो वे यह देखते हैं कि कौन सी बहस की जाए कौन सी बहस नहीं की जाए क्योंकि आप आखिर वो बड़े अख़वार हो या TV चैनल हो, वो इसको कैसे जायद ठैरा सकते हैं कि गाले गलौच की जाए या लेकिन वो ही खाली के लोज़ करते हैं अगर आप प्राइम प्रोग्राम्स देखेंगे तो वह हेट स्पीच है सारे के सारे इसलिए वह समझना मेरे लिए बहुत मुश्किल नहीं है कि क्यों वे ऐसा नहीं कर रहे हैं बेशरम रंग में रंगे गए हैं हम बिलकुँ और यह बहस इसलिए नहीं की जा रही है कि अभी भी यह बतलाने का प्रियास किया जाता है कि राश्टे सुम सेवक संग एक बहुती सब भे संगटन है वो सांस्कृ प्रणाम मुखरजी गए तो यह इन सब से पूछा जाना चाहिए कि आप दरसल एक ऐसे वेक्ति के सामने एक ऐसे जंडे के सामने सर जुका रहे हैं जो मुसल्मानों और इसाईयों के खिलाफ हिंसा को जायस ठहरा रहा है और खुले आम जायस ठहरा रहा है उसके लिए वह एक तर्क जरूर ले रहा है कि हम एक हजार साल से जंग में मुझे नहीं मालूम कि कौन से जंग चल रही है एक हजार साल से जिसमें हिंदू है आप प्रसर है यूनिवरस्टी के लोग आपसे उमीद करते हैं कि आपको उस जंग के सारे कंटूर्स मालूम होने चाहिए तो य ये जो एक बेसीज मेंटालिटी है, ये तो हमेशा से पैदा की जाती है मेजौरिटी में, ताकि मेजौरिटी को एग्रेशन की तरफ ले जाये जा सके, ये पूरी दुनिया में जाना गया है, जर्मन रेस को कहा गया कि वो पेसीजड है, और ज्यूस से उसको खत्रा है, यहू आती है और इसलिए इसको इंजेक्ट करना बहुत आसान है और यह काम राश्टे सुएम से वकसंग पिछले सौ साल से कर रहा है कि हिंदू बिसीज्ट हैं और हिंदूों की तादात कम हो अब हमारे पस शक्ती आ गई है अब हम साबल हैं अब हम इसको नहीं चोड़ेंगे अब हम आगे लेके जाएंगे इसी तरह से और अगले पचास साल का भुष है हमने अभी से सोचना है अभी से ये काम शुरू करना है जड़ी ओना दी लेंग्वेज है हो दे विचो रिस्पॉंसिबिल्टी भी ला रहे ने हूँ कह रहे ने साड़िकल पावर है साड़ सी जिम्म वरी भी लेंदे हैं मैं उन्हादी एग्जेक्ट लाइना पढ़ देना हूँ सो दर नथिंग इस लॉस्ट इन ट्रांसलेशन और बोला है आज हमारी शक्ती है तो सभी राश्ट्र हित में हो इसके लिए इस शक्ती का जितना उप्योग हो सकता है हम जरूर करेंगे ये बावथले रहें तो विटेक्र रिस्पॉंसिबिलिटी नहीं लेता था ना थुरामगोटसे की नहीं ली बाबरी मस्जद गिरी उसकी नहीं ली अब चीज बदल रही है ।ब हजार दो में हुआ उसकी नहीं ली लेकिन अब चूंकि वो ताकत में हैं और वह इसको डिनाई भी नहीं कर सकते कि नरेंद्र मोदी अमिद शाह जैसे स्वयम सेवक वहां पर मौझूद हैं तो अब अगर उसकी क्रिडिट थोड़ी बहुत ले और इसका एक दूसरा हिस्सा भी है पक्ष भी है जिसको समझना बहुत जरूरी है वह यह कि संग को हिंदूओं की पीच यह भी हो दिग एक होड़ी कर रहें कि हम है वह हमारे सौम सेवक हैं इसलिए कर रहे हैं मैं रिख लिए रूक है रख नहीं है कि एक विक्टम हुड़ तो ओ नरेटिव हुन कूआ वी आर इन पावर है हुन साहरे कूर शक्ति है ओट़ लेके जारहे ने पहlyना यह रहे है एसी डब दा नक्षा बना रहे हैं ते काम मुंतों शुरू कर देता है ते मोहन पगवजी दी बड़ी डिटेल्ड इंटर्वियू आ गई है हो रोना ने की की गला किया ने जड़ियां तो अनू पता होनी है बहुत जरूरी ने ते फेर सारी गला उस यातरा नार के वे जुड़िया ने इस देश देविच हिंदू समाज और इस देश देविच कोई हिंदू समाज नहीं है सारा देश हिंदू समाज नहीं बने हुए है उन्हादा कहना के हिंदूस्तान हिंदू राष्टर है इस देविच हिंदू समाज रहनदा है ते हिंदू समाज पिछले एक हजार साल तो लगा तर जंग वेची हुन भी कदिक गुसा फुट पहनदा है क्योंकि हजार साल ना तो तुसी लड़ाई वेच वो तक किसे नो कदिकुसा आभी सकता है क्यों किसे साथी मुसल्मान देनाल कुछ जाजे आप कर भी सकता है तो इना चीजा नो समझना चाहिए है पर मुश्किल है कि आउन वाले समय देविच देश किस तरीके देनाल बनना इद भी कुछ उनाने निशान देई कीती है साथनल इस गलबद देविच प्रोफेसर पूरवा नन जी इते मदू कीता सी उनानों प्रोफेसर पूरवा नन जी उनाने मुसल्मान दे बारे कुछ गल्लां की तिया ने मौहनबगवजी ने कुछ समय पहला दरसल मैंनों कुछ नर्मी सुनन आई सी पिछले साल उनने जिसले ग्यान वापी मसजद मसला कड़ा आ है उननने का एक की तरीका हो दात उसी हर मस्जद मसजद जा कर शिवलिंग लबना शुरू कीता है कोई तरीका है साथी रामंदिर तक दी मुवमेंट सी हो कि सासी मुवमेंट सी असी ओदेचे साप आया रामंदिर बन रहा है यह सब नहीं करना चाहिए था सो इद्धा लगदा सी अजिए डाइलिंग डाउन दार हेटोरिक के हुन कट करो इस पोलराइजिशन हुन उनना ने चानके के है कि मुसल्मान नो डरन दी कोई लोड नहीं है बस ऑ अपना सुप्रीमेसी दा निरेटिव छड़ दे ख़बरदार जिये सोचे है कि असी भी कोई चीज सी असी भी तोप चीज सी असी कदी हिंदुस्तान ते राज कीता है असी कोई महान कौम है गया यह सब छड़ना पवेगा विच मींज के ए देश एक खास लोकां दा ते तो अन्नो ए समझना पएगा के यह हिंदुस्तान है यह शबदों यूज करते हिंदुस्तान दे विच रहना होएगा ता आप तुसी बहुत कोई तोप चीज हो एक ह्याल चड़ना होएगा मुस्लिम समाज किस तरीके ना रेक्ट करेगा बाकी लोगे स्टेटमन नो किस तरह पड़न जड़ा गली वेच पहले डांग लेके तुरया फर्दा मुस्लमान दे का रखे उसनों इस तों की इशारा मिलगा देखे इखलाक को इसलिए तो नहीं मारा गया कि वो यह कहता था कि इसलाम सबसे अच्छा है पहलु खान को इसलिए नहीं मारा गया यह तमाम लोग जिनको मारा गया है या जिनके घर बुल्डोज कर दिये गया है वो इसलिए तो नहीं किया गया है कि वो कहीं कह रहे थे कि इस्लाम दुनिया का और हिंदुस्तान का सब से अच्छा मजभ है और हमने कभी शासन किया था आपने अलग अलग बहानों से मारा है कभी यह कह के कि यह गाय का मान्स काते हैं तो इसलिए इसमें तो एक जूट है जो बहुत साफ है कि आप यह कह रहे हैं कि आप दरसल नेडर से रह सकते हैं सिर्फ अपने सुप्रेमेसी छोड़ दीजे तो यह सारी हत्याएं इस वज़े से तो नहीं हुई है यह हमारे सामने बहुत साफ है आप दरसल मुसल्मानों को एक दोयम दर्जे के हालत में डालना चाहते हैं है आरेसस का जो मॉडल है वो मॉडल है टोटल इमने जोल पॉपलाशन भॉपलिशन भॉट वह प्यूज़ प्रवर प्रवार रह प्रवर यू का जोज़ उस्त्री वाइलेंस आप अन्यूंज यूसमीड उसमीडिया मेडिया उसक्राइव नूज़ नुज़ लोकान ओ थे मारता गया साथ लुड़ यहूदिया उसक्रा नहीं पर्मनेंट सबजूगेशन और पर्मनेंट सबजूगेशन इस तरह से किया जाएगा कि बार बार आ पर आरोप जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं कुते को बुरा नाम दो और उसको मार डा लूग तो आप पर बार आरोप लगाया जाएगा कि दरसल आप अपने आप को सुप्रीम कहते हैं, असल प्राब्लम यह है, अब एक व्यक्ति जो खेती कर रहा है, एक व्यक्ति जो पंक्चर का काम कर रहा है, एक व्यक्ति जो कहीं पढ़ रहा है, एक व्यक्ति जो मकान खरीदना चाहता है, वो किस सुप्रेमेसी की बात कर रहा है, एक व्यक्ति जो नम रक्तिदे बारे शक्तिदे शक है। आज और इस देश तेश्टे प्रतिव निष्टा देश्शक कहा है, एक अन्रिज्ट मुस्लिम कोस्टिछन उनीसम्ट बने लेकर लिए लगा तारे बने उनने क्या विया के जड़े इधे हैं और रहे सकते नहीं, उननना किया जड़े अपने पूर विजान दे तरह वापस आना चान वापस आड आ सक देने तो कई दोज रवाज खोल ड़ने वट आस किसी अज़ कि अरेसेस नो जड़ रहा कुछ लोग आपड़ दे ज़ बदल नू ज़ रहा कुछ लोग तरह बढ़ दे ने बदलना भी थी ता कुछी दिना बाद मोहन पगवजी मुसलिम डेलीगेशन नू मिल रहा है सान मेरकली कमॉस्ट वे विच वी उचकर मार के आई सान एक दिन मोधी जी ने और तहां दे सशक्ती करन दी गाल की थी ता मोहन पगवजी जड़ी ओविजे तशमी स्पीच हों दिया दुसा दी यह मोहन पगवजी एंड आई आई एफ दरेफरेंस सम्वेर हेर कि एग्जेक्टिव ने किते किया और दिली देवेशन कुछ दिना दी बैठक सी जुस्तमाद ने किया कि कोई वी व्यक्ति जड़ा है कि हिंदुस्तां चे मुसल्मा नही रहने चाहिए तो हिंदुत्व कंसेप्ट हुन उसले लोका ने किया कि जड़े MS गॉलवाकर दी जड़ा कंसेप्शन है जड़ी बंच आफ थौर्स तों जिसके संदी विचारतर आंदी है यह मुस्लिम जिद शत्रु देखे जिना है उन्नों डाइल डाउन किता गया उसनों नर्म उदेवेश नर्मी आई ओर न सऑ कहते हैं है जा है कि आर ऐसे सब एंटी मुस्लिम एंटी क्रिशेशन हेट्रिट से आरेसे सट्रुट होता है अगर उसको कोंशीशन देखें तो आर सस कॉंसट्रुट होता है एक ओग ऀंघूंद बनाकर और एक इंघूप बनाकर आउट ग्रुप में मुख्य मुस्लिम्स और कृश्चिन्स हैं क्योंकि वो पाहर से दिखलाई पड़ते हैं एक इन गृप वो बनाता है जिसको वो हिंदु कहता है जिसमें वो जैनों को भी शामिल करता है बौदों को भी सिखों को भी इन सब को शामिल करता है पार्सी वगेरा इंसिगनिफिकेंट हैं त तो क्या यह कॉंस्टिउशन बदल रहा है जो लोग भी कहते हैं कि RSS बदल रहा है तो यह कॉंस्टिउशन तो नहीं बदल रहा है यह कॉंस्टिउशन हमेशा कॉंस्टेंट है जो चीज कॉंस्टेंट है RSS में वो है एंटी मुस्लिम एंटी क्रिस्चिन हिट्रिड और से אारसस के अपने महले के लोगों से सुनता था कि नहीं नहीं, मसल्मान हमाने हें पह değ मुहममदी हिंद। है, हूं है नि तो मुहममदी हिंदू होके आप रहने को तयार हैं तो ठीक है? इसमें क्या द service है? घंदू थान विछ रहना का था, अफने कोई दिक्कत नहीं है वो सिर्फ हमारे महान पुरुशों को अपना महान पुरुश माल लें तो आप मालनें के राम आपके भगवान है हम जिनको जिनको प्रपोस करेंगे अनको मालें फिर आप रहें थो विल ताइट हम हदें तैय करेंगे उन हदों की बीतर आप रही है क्या दिक्कत है तो एक कुछ कट नामा हो रही है ने जिना दे संदर्प दे वेचे इस इंटर्वियू नो पढ़ना जड़ाओ जरूरी हो जानता है एक ता हिंदोस्तान दे उपर राश्टरपती जगदीब धनकर हो रहां केस पढ़ दे हैं पढ़ दे हैं आसी वड़े होई हैं सारी होशावासी है देच भीते ने मेरा सठवें द्यानता दा जनम है तरह तरदाव केस है हून नो कहन देने के ओ बड़ी शर्मनक जज्जमेंट सी ते डेमोक्रेसी दा मजाक सी गा जिदेच सुप्रीम कोड ने क्या है के समिदान दी बेशिक स्ट्रक्चर नाल छेड़ चाड़ नहीं कीती जा सकती असी होन सारी अपनी कॉंस्टिचूशनल जूरिस्प्रूडेंस उदे ते रखी है हून उपर आश्ट्रपती जे उसनो कुस्चन कर रहे ने पब्लीकली कुस्चन कर रहे ने ते बार बार ब अ मतलब उस्तोबाद भी नहीं कड़े गे उस्तोबाद पाजपादियां भी सरकार रही है वाजपाइदी भी सरकार रही है नरिंदरमोदी भी कवरी रहे ने उस्ट नहीं कड़ेगे हून शायद इना बाल ला गया कि ओ सच मुच एवन स्टैचूट ते वेच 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 कि दर असल ना किवलो हकीकी तौरते करना चाहते ने ओ इना चेंज इस नो डॉकुमेंट भी करना चाहरे ने के ए हिंदू राष्टर है तेस नो बदल देता जावे ए लिखत विच वी होना चाहिए सिर्फ मौखिक विच क्यों रवे दोनु चीज़े हो सकती है आर एसस मु हो जाते हैं क्योंकि एक समय के बाद हम वहां टर्म्स जो वह सेट करते हैं हम उसमें बास करने लगा है तो हां तो इसलिए जग धनकर साब ने जो किया है वह यह है कि बाउंडरी पुश करने की एक कोशिस है कुछ लोग इस पर बात करने लेगेंगी कि हर्जी क्या है भाई उस डिरेक्शन में ले जाना और वह कोशिस आरेसेस, आरेसेस के लोग, आरेसेस में आई हुए लोग जैसे धनकर कोई संगी नहीं है, स्वेम सेवक नहीं है लेकिन धनकर को साबित करना है कि वो बड़े स्वेम सेवक है जैसे हिमंद बिस्वा सर्मा को साबित करना है कि वो बड़ा सौयम से वक है इसलिए हैमन्द बेसुआ सर्मा इस समय भारत के सबसे खतरनाक भाजपाने ताओं में से एक है मुसल्मा तो इसलिए धनकर जो बेसिक स्ट्रक्चर को ही कुश्चिन कर रहे हैं और उसमें डिमॉक्रिसी का principle ला रहे है कि आखर democracy है क्या वह संसद बनाती है और संसद supreme है उसको जोडिशिरी जो un elected है वो कैसे उसको बदल सकती है यह इंद्रा गांदी ने यह दिमॉक्रिसी की समझ को पूरा उलट देना है क्योंकि डिमॉक्रिसी तो इस majoritarian impulse को contain करने की चीज़ है और उसके चलते है institutional frame है जिसमें judiciary है जिसको हमेशा एक oversight रखना है हमेशा examine करते रहना है कि कहीं majority majoritarianism में convert होकी जो आधार है constitutional उसी को खतम ना कर दे इंटर्वी उसके लिए रही है जिसमें एक parallel news stream लगा तर चल रही है कि सुर्खियां दा एक हाड आया हुए जिदेच राहुल गांधी कन्या कुमारी तो लेके कश्मीर वाल नो तुरे ने आज का लो पंजाब दी सरजमीन दे उते ने तो आनो जाब दा है कि एवी एक narratives दी टक कर रहा है राहुल गांधी ते यहां सुर्खियां था वैसी आ यार मेकिंग मोर न्यूस बैं नॉट बिंग इन दा न्यूस कवरां उस तरीके ला नहीं छप रही हैं साड़ा मीडिया उस तरीके ला नहीं नमाया कवरेज नहीं दे रहा है तुसी गाल कीती है कि नहीं पहना है तो सारसंग चल को बोलते हैं तो सारे टीवी चैनल लाइव डिसकस कर देने लाइव स्पीच टेलीगास्ट की जान दी है ते बारे कोई बैस भी नहीं थी चीजां बदल जान दी है नहीं रहुल गांधी दी यातरा इस किसम दे जड़ा पोलराइजिंग नेर प्रतिक्रिया की भाशा में बात नहीं करेंगे हम अपनी तरफ से कुछ मूलिय कुछ उसूल पेश करेंगे जिन मूलियों और जिन उसूलों पर समाज को चलना चाहिए और इन मूलियों और उसूलों की बात हम इसलिए नहीं कर रहे हैं कि इन से वोट मिलते हैं इन से चुन लाकिशनादवानी ने जो भारत को बांटने की यात्रा शुरू की थी जिसके बाद भारत बट गया पूरे लेकिन वो जो रत चला तो उस रत के चक्चे से तो भारत का सीना चाक हो गया और जहां जहां वो गया वहाँ खोन की लकीर बनी तो उस स्यात्रा के बाद ही इसकी जरूरत थी कि भारत को जोडने का एक अबियान शुरू हो जो राजनीतिक भी हो क्योंकि लाकिश नाडवानी मुक्रूप से राजनीतिक बेखती थे तो राजनीती और समाज को मिलाने की कोशिस बहुत जरूरी थी यह चुनौती पहली बार राहूल गांदी और कॉंग्रिस पार्टी ने सुिकार की है अब इस बीच समाज का दिमाग बदल चुका है उसका कॉमन सेंस बदल चुका है आप उसको कितना अपील कर पाएंगे तो यह दिकत यह सिर्फ राहूल गांदी की कमी नहीं होगी बलकि पार्टी गंबीर मसला है कि जो तो समाज थले बदल चुका होवे हैठा मैट्रिक्स चेंज हो चुका होवे ओस फर्मामेंट दे होते ओस तर्ती दे होते केस तरीके देनाल कोई अजे ही गाली शुरू किती जावे जो तो समाज बिलकुल वकरी ही सुर नो रिस्पांड कर र है अजकल पंजाब विच है ते पारच जोडन दी गल कह रहा है ते पारच दा एक डिफरेंट तरह दा सुपना मोहन पगवत जी ले रहे ने तो उन्हान ने बड़ी विस्थारत इंटर्विव दिती है ए दोनों तरदद आपस विच बड़े जोर नाल पिड़े होई ने र पाइनल फैसला सुना रहे ने ताँ उस वेले भी पंजाब दे विच कोई ऐसी वी कम्यूटी है जिसने इदनल केस्त्रीके नाल वबस्ता होना हुदे सामने सुवाल है साड़ना प्रफेसर अपूरवा नंजी जुड़े हो इने इस मस्रेद होते है प्रफेसर अपूरवा दे विच दर असल उसके समद्या पाड़ा नहीं है लोग दर असल इकोजे ने जिदा मत्रवंदा के साड़ी सियासत सानू पॉलराइज कर दी है वेन ही कम्स तो पंजाब ए नेरेटिव थोड़ा कॉम्पलेक्स हो जानदा है कई दी मेरा दिल करता है कि मैं ओ पाशन लिखा जड़ा राहुल गांदी ने नहीं देना मैं उमीद करांगा या कोई भी से इनादमी उमीद करेगा कि राहुल गांदी एक कैन के पंजाब दी कथों दी रिजिनल प्लिटिकल एस्पिरेशन दी मूवमेंट जड़ी है ओ चल खोन डुला ते उस दे विछ बहुत मावां दे पुटर मरें केंदरी नित्रित्व ने भी गल्तियां कीती यां ते खोन डुलिया ते दोलिया ते ऋदे विच मेरी जड़े ग्रैन्ड मदर सी ओ भी ओधे विच मारे गएए तो ये बहुत दर्द पर रही ते बड़ी कॉम्प्लेक्स कथा है देश ने इते नल इंगेज करना है ते सानु ऐस विले बड़ी एक डिफरेंट किसम दी राजिनिती दी लोड़ा जिले चासी स्वेद अंदर चातमारी है कॉंग्रेस इंगेज करें के उन्नी से उस सिवें प साती तोड़ते के में इंगेज की था पंजाब दे विच आके ओ एहो जी कोई गालों नहीं कर दे वो एक बड़ी जेनरलाइज जेनरिक गल्ला कर देने इस करके ओर रिस्पॉंस बड़ा डिफरेंट आजनता है सेकंडली मोहन पगवजी ने जड़ा हिंदू रश्ट दा कभी करदाने आ गया होन कालनु यह तो कोई डिबेट चुरू हो जाएगा तो जो मोहन पगवजी सारे देश नु दासरे ने फिर सारे देश नु दासना पहेगा कि देखो पंजाब विचे कहो जी कौम रहन दी है जड़ी एननी नुमाया जमात नु जड़ी एक अजार साल जिसमें वो फॉल्ड लाइन भी है जिसकी आप चर्चा कर रहे हैं यानि असी का दशक, असी के दशक में जो कुछ भी हुआ बलकि नबे के दशक का भी एक इसा फिर से वह सब कुछ याद आ रहा है और पंजाब एक तरह से फिर से खदकने लगा है इसलिए कोई भी सवाल आखरी तो पे कभी भी खतम नहीं होते हैं अगर आप उनको इमानदारी से उनको डील नहीं करते हैं इमानदारी से आप उनको बहस नहीं करते हैं तो समाधान उनका होता नहीं हैं और पंजाब के साथ यही हुआ है कि हमने चालाकी से चुपी से उसको निबटने की कोशिस क نے کہا کہ راحل گاندی اور کانگریس پارٹی ایمان دائری اور حمد کے ساتھ اس کا سامنا کرے گلتیاں ہوتی ہیں اندرہ گاندی نے اپنے فیصلے میں گلتی کی اور اندرہ گاندی پردان منطری بھی تھی ٹھیک ہے وہ راحل گاندی کی دادی تھی لیکن پردان منطری تھی اور کسی کی بھی سمیقشا کی جا سکتی ہے اور ان کی بھی سمیقشا کی جانی چاہیے اس وقت جو راجنیتی ہوئی اس میں جو گلتیاں ان کو ان کو کہنا غلط ہوگا مجرمانہ غلطی ہے تو آپ اگر ان پر بات نہیں کریں گے تو آپ کی بات وہ بھروسے کے قابل بھی نہیں ہوگی اور اسی لیے جب آپ بھارت جوڑنے کی بات کرتے ہیں تو بھارت جوڑنے کی بات میں ان فالٹ لائنز کو ایڈریس کرنا بھی بہت ضروری ہے جنریک ڈھنگ سے بات کر کے آپ اگر اس اس پر ایک کالین بچھا دیتے ہیں جبکہ نیچے دراریں پڑی ہوئی ہیں تو دراریں تو نہیں جا رہی ہیں آپ ایک سندر کالین بچھا رہے ہیں تو جنریک بات یہی ہے جس سندر کالین ہے جبکہ آپ کو ان دراروں کو دیکھنا ہے جو دراریں ہیں میں نو پنجاب دوچ کوئی وہ کانگرسمن بھی دکھائی نہیں دے رہے جڑے راہل گاندی نال اے وارتہ راب کھولن جڑے اے گلبت شروع کرن میں نو دراصل پنجاب دوچ کانگرسی بھی دکھائی نہیں دین دا کوئی ہاں تو یہ ابھی ایک پریشانی ہے جن کو آپ انٹرلوکیوٹر کہتے ہیں جو الگ الگ جگہ پر ہوتے ہیں وہ انٹرلوکیوٹر اب ہمارے پاس نہیں ہے تو یہ پوری جمعواری راہل گاندی کے کندے پر ہے ہمم اور راہل گاندی کے کو جو ایک جس چنوٹی کا سامنا کرنا ہے وہ یہ کہ اسے ہندو مائنڈ کو ایڈریس کرنا ہے وہ جو شروع سے کرتے آ رہے ہیں وہ دکھائی پڑھ رہا ہے کہ اس ٹرائنگ ٹو آہ گیٹ اے بیک بریک ٹھو ہمم کی ہندو مائنڈ کسی طرح ریسپانڈ کرے تو ان کا پورا سیمبولیزم ایک طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اردگرد گھوم رہا ہے ہندو سیمبولیزم کے اردگرد گھوم رہا ہے سیمبولیزم بہت امپورٹنٹ ہے تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کیونکہ پچھلی وری جس راہل گانڈی نے کوشش کی تھی ہندو مائنڈو ایڈریس کرن دی تا اپنے جنی ایوڈی گال کرن شکرو کی تھی اور مندرہ میں جانا شروع کی تھی ہون جس بلے بھارت جوڑو یاترہ دے دوران انہیں کوئی رستہ لباندی کوشش کی تھی ہے اور ہاڈیو رسپانڈ کے او بھاو رام مندر دے پوجاری تو بھی اشیرواد لے رہے ہن تے کیونکہ انہوں نے کہا اسیتہ صاحب نو اپنے ویچ سمونہ ہے نو Bio so yeah but there's a political component to it. I think congress will have to decide & about its non arguments , so you cannot invite the chief priests of قینا چیز سمید راہ کے ذاکتے دیں چیز سمید راہ کی نان ت Sasaki خیلی جس تکرین پشید ت Burz answersیا ہے وہ صورت تکرینгор کی गांगरस को ले कहने थी हिम्मत ऐसे लो प्लिटिकली भी नहीं है अगर नहीं होगी और प्रैग्मेटिक पॉलिटीशन जे इसला भी देंगे कि रबदा वास्ता है ना कहना नहीं लेकिन वह प्रैग्मेटिसम अंत्ता नुखसान पहुंचाएगा क्योंकि अगर भारत गलत है और यह सही है आप यह नहीं कह सकते कि गलत और सही की बात ही हम नहीं करेंगे और हर कुछ ठीक है तो जब तक यह साहस नहीं आएगा तब तक भारत जोड़ों की बात यह सद्भावना की बात प्रामाडिक नहीं होगी आथिंटिक नहीं होगी तो वह आथिंटिसिट तो क्या गांधी नौाखाली में जब चल रहे थे रोज सुबह साथ बजे निकलते थे तो क्या वहां उन्होंने मुसल्मानों को नहीं कहा कि आपने गलती कि है वे लगातार मुसल्मानों को कहते रहे कि गलती कि है क्या उन्होंने बिहार में नहीं का हिंदों को कि आ अपने गलती कि रहे उन्होंने बठवारे के बाद कि आँए कि जातरा कह रहे ने कि I am very sure कि ओ मोहन भगवत दे इंटर्विव दे नालवी एंगेज नहीं करने जिसले कोई सामने उना दे निरेटिव दे बराबर काउंटर निरेटिव सिर्च रहा है बहुत तरी चीजां दे उते हो चुपने पंजाब दे विचो असी गल कीती है किना चीज कि आफ्टराल राहूल गंदी अपने ही आतरा दे प्लिटिकल कंपोनेंट तो कोई इंकारी ता है नहीं कि ओदा मायना किया मायना ते है कि तुसी ओस राजनी तक स्पेस बे विचे कोई एवन फील्ड ले अना चाह रह हो तोड़ा जड़ा एक पास्टर फील्ड होया पॉल करवांदे विच बहुत लंबी चोड़ी स्टोरी की ती एक दो महीं ने पहला के नरेंदर मोधी दरसल आरेसेस दे ही चीफ बन चुके होए ने तो ही ने सब को इतमाहन भगवतित नंबर टू ना नंबर वांदी पोजिशन इक हों दिया तो नरेंदर मोधी खोला है कि तो राहुल गांदी देनाल तुरन वाले पंच छे लोका नूवी नहीं उबा रहे है जे तुसी शक्सियत तो बार नहीं आ रहे ता तुसी एक शक्सी राजनीती नूँ काउंटर के में कर सकोगे यह सवाल ज़रा पेचीदा है जटल है क्यों हम बात करते हैं कि परसनालिटी ब नहीं कर सकते हैं और इस वजह से राहुल गांदी पर सारा कुछ फोकस हो गया है वह उनकी टीशिट है वह उनकी दाड़ी है वह उनकी समवाद है उनकी बातचीत है उनका चलना है चलने की चाल यह हम पहले भी देख चुके हैं गांदी बहुत तेज चलते थे थे नहीं बह सारा फोकस उस उस वक्त भी आप शिकायते सुनते हैं कि बिल्कों बिल्कों परस्नालिटी बेस्ट हो रहा है तो लोग कहते थे कि गांधी को गरीब रखने में कितना पैसा लग जाता है मेरे दिक्त वो नहीं है मेरे दिक्त यह है कि आप को यह स्पर्श करना पड़ेगा कि आपकी महबत का कॉंटेंट क्या है political content क्या है वो महबत vacuous महबत नहीं हो सकती खाली महबत खालावच महबत नहीं हो सकती और ये भी नहीं हो सकता कि आप ये नहीं कहें कि दरशल इस महबत का मतलब है कि हिंदुस्तान में माइनॉरिटी पर अटाक नहीं होगा सवाल हिंदु मसल्मान के बीच खाय का नहीं है सवाल मुसल्मानों पर हमले का है सवाल इसाइयों पर हमले का है तो हमें यह बात भी साहस के साथ बोलने चाहिए यब बोलते व итог माहरा हूँ कि मज़े वो परिशانी मालूम पड़ रही है परिशानी यह है कि इतने दिनों में एक हाडन हिंदू माइंड तयार हुआ है जिसको आप तोड़ने की कोशिस कर रहे हैं और वो हिकमत मैं देख रहा हूँ राहूल कांदी का डिलेमा कि वो कहां से मिलेगा वो रास्ता कहां से मिलेगा जिससे मैं घुस सकूँ तोड़ा हकीम की तरह बात कर रहे हैं जो दवा ऐसी है जो बहुता हस्ता हस्ता असर करें वो कोशिस कर रहे हैं क्योंकि इसमें हमें से भी जादतर लोगों ने मदद नहीं किये उनकी पार्टी मैं से मदद नहीं आरी है तो जब हमने मदद नहीं किये है और पूरा एक ethos बदल चुका है तो हम राहूल गांदी से उन सब को पलेट देने की कोश्ट डिमांड कर रहे हैं जो दर असल हमारा accumulated हमने खुद किया हुआ है और यह कुछ जादा है यह तरह की नाइंसाफी है राहूल गांदी के साथ यानि उतने resources उनके पास हैं कि नहीं प्लेक्च्वल बाकी organization हमने एक चीज को discredit कर दिया उसकी साख खतम कर दी वह सेक्यूलरिजम था उसको restore करने की जम्मेवारी अब राहूल गांदी को दे रहे हैं जबकि हमने खुद ही उसको ट्रैश किया हमने खुद ही उसको मौलूम नहीं पर अपनी साख शैदो बचा ब पूरवा नंजी दिया चाली पंताली मिंटा दे विच कहिया गलाननु छेती नार रभाप करने कोशिछ करना, so that's all that we have for today. रभ रखा.